हेलो दोस्तों, मैं प्रशांत। आज यानी थर्टीन ऑफ मई को हम सब लोगों को पता था कि INDEGENE IPO मार्केट में लिस्ट होने जा रहा है और ये जो लिस्ट हुआ है 650 के प्राइस पे लिस्ट हुआ है। लेकिन हम लोग को यहाँ पे क्या उम्मीद था कि मिनिमम ये आपका 700 या फिर इससे एबव के प्राइस पे ही लिस्ट होगा, क्योंकि ग्रे मार्केट में भी डिमांड था वो 700 से काफ़ी ऊपर के लेवल पे डिमांड चल रहा था, लेकिन मार्केट के खराब कंडीशंस के कारण ये थोड़ा सा नीचे लिस्ट हुआ। तो इस वीडियो में सबसे पहला पॉइंट ये हम एनालाइज करेंगे कि क्या इसका शेयर प्राइस आगे कभी 700 के लेवल को टच करेगा या नहीं करेगा। सबसे पहला पॉइंट ऑफ एनालिसिस ये रहेगा। दूसरा पॉइंट हम यहाँ पे ये फाइंड करेंगे कि इस आईपीओ के शेयर्स को हमें सेल करके एग्जिट करना है अगर अभी तक आपने नहीं करा है, या फिर इसको हमें होल्ड करना है। और अगर होल्ड करना है तो इसके पीछे का एक सॉलिड रीजन होना चाहिए। अगर सॉलिड रीजन नहीं है तो फिर इसको सेल करके एग्जिट करेंगे। तीसरा पॉइंट ये उन लोगों के लिए जिनको इस आईपीओ का अलॉटमेंट नहीं मिला है। तो अगर आपको आईपीओ का अलॉटमेंट नहीं मिला और इस आईपीओ को लेके इंटरेस्टेड हैं तो क्या इस आईपीओ में फ्रेश एंट्री करना बनता है या नहीं बनता है, और बनता है तो किस लेवल पे बनता है, कब बनता है, ये सब कुछ मैं आपको बताऊंगा। यानी अगर आप इस आईपीओ को लेके इंटरेस्टेड हैं तो जो भी क्वेरीज है वो सब कुछ शॉर्ट आउट होगा, बस वीडियो में लास्ट तक बने रहना। तो अगर हम सबसे पहले INDEGENE IPO की बात करें तो ये आपका 650 के प्राइस पे लिस्ट हुआ और उसके बाद इसमें हमें गिरावट देखने को मिला है। और ये जो लो बनाया है ये आपका 525 का लो बना है, लेकिन ये लगभग आपका 45% के प्रीमियम पे लिस्ट हुआ है। और जो भी लोग लिस्टिंग गेंस के लिए पैसा लगाए होंगे उनको ठीक ठाक लिस्टिंग गेंस मिला होगा। लेकिन हमें उम्मीद क्या था, उम्मीद के अकॉर्डिंग 700 का लेवल हमने सेट किया था कि मिनिमम यहाँ पे ये लिस्ट हो सकता है या फिर इससे एबव भी लिस्ट होगा। तो क्या ये 700 के प्राइस पे जा सकता है या नहीं जा सकता है? तो अगर हम इस कंपनी के फाइनेंशियल्स के ऊपर बात करें और इस कंपनी का जो बिजनेस मॉडल है, जो ये हेल्थ सेक्टर की कंपनी को हेल्प करता है ड्रग डेवलपमेंट में, प्रोडक्ट को मार्केटिंग में, हर एक चीज़ में हेल्प करता है, तो ये आपका एक यूनिक बिजनेस मॉडल है और इस तरह की पहली लिस्टेड कंपनी है, कोई इसका लिस्टेड पीयर्स नहीं है, तो इसलिए लोग इसको लेके अट्रैक्ट होंगे ही। और जब आपका नेक्स्ट क्वार्टरली रिजल्ट आएगा तो इसमें परफॉर्मेंस भी हमें बेहतरीन देखने को मिलेगा और उसके बाद ये डेफिनेटली आपका 700 के प्राइस पे जा सकता है। कब जाएगा ये कहना मुश्किल है, लेकिन ये आपका 700 के प्राइस पे जा सकता है। नेक्स्ट आप 6 टू 12 मंथ्स के टाइम पीरियड में इस लेवल पे इसको देख सकते हैं या फिर उससे पहले भी देख सकते हैं। तो क्या अब दूसरे पॉइंट पे आते हैं, इसके शेयर्स को हमें होल्ड करना चाहिए या फिर सेल करके हमें एग्जिट कर देना चाहिए।
और ये मैं क्यों बता रहा हूं, क्योंकि इसके पीछे का स्ट्रॉन्ग फाइनेंशियल्स है, वो सब कुछ मैं लास्ट में डिस्कस करूंगा। सबसे पहले ये सारे पॉइंट के ऊपर हम बात कर लेते हैं। तो जिन भी लोगों को होल्ड करना है या फिर लॉन्ग टर्म नज़रिए से ही इस आईपीओ में अप्लाई किए थे और अलॉटमेंट मिल गया, वो इसको आसानी से 700 तक के टारगेट के लिए होल्ड कर सकते हैं, या नहीं तो आप मिनिमम इसमें 650 के टारगेट के लिए तो होल्ड कर ही सकते हैं। ये लेवल अगले कुछ दिनों में ही ये आसानी से दिखा सकता है। लेकिन अगर आप इस आईपीओ को होल्ड करते हैं तो ऐसे ही होल्ड नहीं करना, एक प्रॉपर स्टॉप लॉस के साथ होल्ड करना है। अब स्टॉप लॉस क्या रखना है, ये आप लोगों के मन में क्वेश्चन उठ रहा होगा, जो कि आंसर आज इसके चार्ट पे ही हमें देखने को मिल रहा है। कैसे? इसने एक लोएस्ट पॉइंट बनाया 525 का, और ये हमें एक बेहतरीन लेवल प्रोवाइड करके दिया है, जो कि इस लेवल को हम एज अ स्टॉप लॉस के रूप में रख सकते हैं। बेनिफिट क्या होगा कि अगर हमारा स्टॉप लॉस हिट भी हो जाता है सो 10 से 12 परसेंट के करीब ये हमें प्रॉफिट दे के जाएगा। ये नहीं हम ओवरऑल प्रॉफिट में ही रहेंगे, और प्राइस अगर आपका ऊपर गया तो हमें ठीक ठाक प्रॉफिट दे ही देगा, यानी किसी भी कंडीशंस में हमें लॉस नहीं होने वाला है। तो अगर आपको अभी पैसे की ज़रूरत नहीं है तो इस कंपनी के शेयर्स को आप होल्ड कर सकते हैं मिनिमम 650 के टारगेट के लिए, नहीं तो आप 700 के टारगेट के लिए भी इसको होल्ड कर सकते हैं। और जो भी लोग अभी तक इसके शेयर्स को नहीं बेचे हैं और उनको बेचना ही बेचना है, तो उनके लिए मैं एक लाइन बताना चाहूँगा कि मिनिमम आप 600 के लेवल का वेट कर लीजिए, इस लेवल के ऊपर ही आपको सेल करना है। देखिए मार्केट आपका लो बनाया था 525, इसके बाद फिर से ये 600 के प्राइस को टच करा है और अभी आपका 585 के प्राइस पे चल रहा है। तो आज बेचे या फिर नेक्स्ट ट्रेडिंग सेशन आपको बेचना है तो जल्दी भी बेचना है तो 600 के लेवल के ऊपर ही बेचिए, 600 के नीचे नहीं बेचना है। अब इस आईपीओ को लेके हम इतने ज़्यादा बुलिश क्यों हैं, उसके पीछे का एक सॉलिड रीजन है, वो मैं आपके साथ शेयर करूंगा, इसलिए इस वीडियो को स्किप नहीं करना, लास्ट तक बने रहना क्योंकि आप इंपॉर्टेंट पॉइंट मिस कर देंगे। तो अब हम लास्ट और इंपॉर्टेंट पॉइंट पे आते हैं। जिन भी लोगों को अलॉटमेंट नहीं मिला है और वो इस आईपीओ में एंट्री करना चाहते हैं, तो क्या यहाँ पे एंट्री का स्कोप है या नहीं है? हाँ, एंट्री का स्कोप है, इस आईपीओ में आप एंट्री कर सकते हैं। अगर एंट्री कर सकते हैं तो कब, ये अगला क्वेश्चन आप लोगों के मन में उठ रहा होगा। तो जो भी क्वेश्चन आप लोगों के मन में उठता है उसका हम यहाँ पे आंसर करते हैं। इसके अलावा भी अगर आपके मन में कुछ डाउट या फिर क्वेरीज हो तो कमेंट करके जरूर बताइएगा, आपके कमेंट का हम इंतजार करेंगे और उसके बेसिस पे क्वेरीज को शॉर्ट आउट करने की कोशिश भी करेंगे। तो देखिए मार्केट ने आपका एक लो बनाया 525 का, तो 525 से 500 का जो रेंज है ये हमारे लिए एक परफेक्ट रेंज है। इस रेंज में आप मार्केट में एंट्री कर सकते हैं, यानी इंडीजेन के शेयर्स में एंट्री कर सकते हैं, क्योंकि ये यूनिक बिजनेस मॉडल है और इस यूनिक बिजनेस मॉडल को मार्केट ने रिवॉर्ड भी दिया, मार्केट ने पसंद भी करा और इसका परफॉर्मेंस भी काफ़ी बेहतर रहेगा। तो जैसे ही क्वार्टरली रिजल्ट आएगा मार्केट इसको और ज़्यादा रिवॉर्ड करेगा, लोगों की नज़र में और ज़्यादा आएगा और फिर इसके शेयर प्राइस में और तेज़ी आएगा। तो इस प्राइस के रेंज में मिलता है तो आप एंट्री कर सकते हैं, क्योंकि यहाँ पे एंट्री करना बनता है। और अगर आप एंट्री करते हैं तो अपने से भी एक बार रिस्क रिवॉर्ड को एनालाइज करके फिर आप एंट्री कीजिए, सिर्फ मेरे कहने पे कोई भी फाइनेंशियल डिसीजन नहीं लेना है। तो अब हम इस आईपीओ के सबसे क्रूशियल पॉइंट पे आते हैं, जो कि फाइनेंशियल्स, जो कि हम आईपीओ के एनालिसिस करते टाइम भी मैंने आपको बताया था। तो अगर हम इसके फाइनेंशियल्स पे, जो कि मनी कंट्रोल के वेबसाइट पे आपको भी आसानी से मिल जाएंगे, वहां पे जाके आप देख भी सकते हैं इसको। देखिए, सबसे पहले अगर हम इसके रेवेन्यू के ऊपर फोकस करें तो रेवेन्यू कंटिन्यूअसली अच्छे पेस के साथ ग्रो कर रहा है year on year. F Y twenty three में इसने एक हज़ार करोड़ का रेवेन्यू शो किया था और एक हज़ार करोड़ के रेवेन्यू के अगेंस्ट प्रॉफिट कितना बनाया, अगर हम प्रॉफिट देखें तो लगभग आपका 130 करोड़ का प्रॉफिट बना है, यानी रेवेन्यू के अगेंस्ट 13% का प्रॉफिट बना रहा है। तो ये ठीक ठाक मार्जिन के साथ प्रॉफिट बना रहा है। वहीं इस कंपनी के पास कुछ कर्ज है या नहीं है, सबसे बड़ा न्यू एज कंपनी में यही एक प्रॉब्लम रहता है। अगर हम इसके डेप्ट के ऊपर फोकस करें तो लास्ट थ्री फाइनेंस ईयर से ये कंपनी आपका डेप्ट फ्री है। तो इतना शानदार बिजनेस मॉडल वाला कंपनी, इतना ज़बरदस्त फाइनेंशियल्स, और वो भी कंपनी आपका डेप्ट फ्री है। अब इससे बेहतर फाइनेंशियल्स आपको क्या चाहिए? और मार्केट अगर इस कंपनी को रिवॉर्ड नहीं देगा तो किस कंपनी को रिवॉर्ड देगा? थोड़ा टाइम लग सकता है आगे पीछे, लेकिन अल्टीमेटली इस कंपनी को रिवॉर्ड मिलना है। इसलिए ये कंपनी का शेयर्स बहुत जल्द आपका फिर से 650 या फिर 700 के प्राइस को भी टच कर दे तो ज़्यादा सरप्राइज नहीं होना है। सो, उम्मीद करते हैं कि आपको इस आईपीओ को लेके क्लैरिटी मिल गया होगा कि इंडीजेन के शेयर्स में आपको क्या करना है। सो दैट्स ऑल, इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।